Welcome to lesson number 12। Uh, इस लेसन में हम आपसे बात करेंगे about Facebook ads lingo, Facebook ad structure and anatomy of Facebook ads. साथ ही में हम बात करेंगे अबाउट Facebook ads placements. ठीक है जी, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अबाउट Facebook ads Structure. ठीक है, कि Facebook ads का स्ट्रक्चर कैसा होता है। देखो अभी क्या होता है फेसबुक में, सबसे ऊपर एक Campaign होता है। आप इसको सिंपल तरीके से समझो, आप ये समझो कि सपोज करो आपको अपना घर बनाना है, है ना, तो आप, अ, क्या करते हो, सबसे पहले अपना फाउंडेशन डलता है, then उसके ऊपर ground floor, first floor, second floor, third floor and so on. ठीक है, तो जब तक वो फाउंडेशन ना डले तब तक आप ऊपर के फ्लोर्स नहीं बना सकते। ठीक है जी, सिमिलरली जब भी आप Facebook ads बनाते हो तो उसका भी एक स्ट्रक्चर होता है। जैसे घर में फाउंडेशन होता है, वैसे Facebook ads में होता है Campaign. ठीक है, तो फेसबुक एड में जो सबसे फर्स्ट लेवल होता है वो होता है Campaign, then Campaign के बाद होता है Ad set, then Ad set के बाद होती है Ad. ठीक है, तीन लेवल होते हैं, Campaign, Ad set, Ad. अभी तक क्या होता था पहले आप वो समझो। अभी तक ये होता था कि एक Campaign के अंदर हम मल्टीपल Ad set बना सकते हैं और एक Ad set के अंदर हम मल्टीपल Ad बना सकते हैं। ठीक है, अब ये देखते हैं कि Campaign लेवल पे क्या होता है, Ad set लेवल पे क्या होता है और Ad लेवल पे क्या होता है। देखो Campaign लेवल पे क्या होता है, आप अपना ऑब्जेक्टिव डिसाइड करते हो कि आप जो ये Campaign रन कर रहे हो इसका गोल क्या है, ये आप डिसाइड करते हो Campaign लेवल पे। Then आता है आपका Ad set लेवल पे। आप Ad set लेवल पे डिसाइड करते हो आपकी टारगेटिंग क्या है, आपका बजट क्या है, आपकी प्लेसमेंट क्या है, ठीक है, आपका ऑप्टिमाइजेशन क्या है और आपकी बिड क्या है, ये आप डिसाइड करते हो Ad set लेवल पे। Then जब आप Ad set लेवल से आगे बढ़ते हो then आपके पास आता है Ad. Ad is जो आप इमेज यूज कर रहे हो, जो आप क्रिएटिव यूज कर रहे हो, जो आप वीडियो यूज कर रहे हो, उसको हम कहते हैं Ad. मतलब थ्री लेवल्स हैं, सबसे ऊपर campaign, then ad set, then ad. ठीक है, अब इसको आप इधर देखो, सपोज करो मैं नया Ad बनाता हूं, ठीक है, आप यहां देख सकते हो सबसे ऊपर क्या आ रहा है, Campaign और Ad set और Ad. ये Ad अकाउंट आ रहा है ऐसा लिखा हुआ क्योंकि एकदम नया Ad अकाउंट मैंने बनाया है इसलिए इसमें ऐसा ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, नहीं तो आप देखो सबसे ऊपर क्या है, Campaign, देन है आपका Ad अकाउंट, सॉरी सबसे ऊपर है Campaign, देन है Ad set, देन है आपका Ad.
ठीक। और आप Campaign लेवल पे क्या डिसाइड कर रहे हो, आपका ऑब्जेक्टिव। और Ad set लेवल पे देखो क्या डिसाइड कर रहे हो, audience, placement, budget and schedule. और Ad लेवल पे डिसाइड कर रहे हो आपका फॉर्मेट जो भी है, जो भी इमेज यूज कर रहे हो, जो भी टेक्स्ट लिखोगे वो आप डिसाइड करोगे Ad लेवल पे, ठीक है। तो ये तो है फेसबुक Campaign Structure जो अभी तक चल रहा है, Campaign, Ad set, Ad, ठीक है। अब फेसबुक ने क्या किया, फेसबुक अब कुछ दिन में, मतलब काफी दिन से फेसबुक ने कुछ चेंजेस किए हैं जो कुछ दिन में मैंडेटरी होने वाले हैं। अभी तक ये चेंजेस ऑप्शनल हैं, कुछ दिन में ये चेंजेस हो जाएंगे मैंडेटरी। और इन चेंजेस को फेसबुक कहता है Campaign बजट ऑप्टिमाइजेशन। क्या कहता है फेसबुक? Campaign बजट ऑप्टिमाइजेशन, जिसका शॉर्ट फॉर्म है सीबीओ। आप देख सकते हो सामने एक चार्ट है जो मैंने नेट से उठाया है, इस पे एक तरफ लिखा है विदाउट Campaign बजट ऑप्टिमाइजेशन और विद Campaign बजट ऑप्टिमाइजेशन। तो जो अभी हमने पढ़ा था फेसबुक Ad का स्ट्रक्चर, वो था विदाउट Campaign बजट ऑप्टिमाइजेशन, मतलब अभी जो Ad चलते हैं। और विदाउट Campaign बजट ऑप्टिमाइजेशन में क्या होता है, आप Campaign बनाते हो जैसे मैंने आपको बताया था, और then आप Ad set बनाते हो, then Ad. और जो बजट है वो आप डिसाइड कहां करते हो, Ad set लेवल पे। आप देख सकते हो यहाँ पे हर Ad set का बजट क्या रखा हुआ है, तीस डॉलर, ठीक है। अब सीबीओ में क्या होता है, जो नया फेसबुक का मैंडेटरी होने वाला है कुछ दिन में, विद Campaign बजट ऑप्टिमाइजेशन आप बजट कहां डिसाइड करते हो, Campaign लेवल पे, not at the ad set level, ठीक है। आप बजट डिसाइड करते हो Campaign लेवल पे, और जब आप Campaign लेवल पे बजट डिसाइड करते हो तो फेसबुक क्या करता है, उस बजट को आपके सारी कैंपेन्स के बीच में एलोकेट करता है, डिपेंडिंग अपॉन कि कौन सा Ad set सबसे बेस्ट काम कर रहा है। फेसबुक उस हिसाब से अपने बजट को क्या करता है, डिस्ट्रीब्यूट, ठीक है। अब इसको लाइव देखते हैं। सपोज करो यहां पे मैं Ad बना रहा हूं ट्रैफिक, ठीक है जी, ट्रैफिक बनाया, ये Ad अकाउंट ये कर देते हैं और इसको खत्म करते हैं। अब देखो अभी तक का जो स्ट्रक्चर था जिसमें Campaign, Ad set, Ad, यहां पे देखो मैं बजट कहां लिख रहा हूं, यहां पे देखो मैं बजट कहां लिख रहा हूं, Ad set लेवल पे, ये रहा Ad set, यहां पे मैं बजट लिख रहा हूं, है ना। और ये कौन सा था जो अभी तक चल रहा था हमारा अभी वाला स्ट्रक्चर। अब जो नया स्ट्रक्चर है which is CBO, उसमें देखो कैसे काम करेगा। तो उसमें मैं अगर जाता हूं Campaign पे, देखो ऑप्शन क्या आ रहा है, Campaign बजट ऑप्टिमाइजेशन। अगर मैं इसको ऑन कर देता हूं तो मेरे से बजट कहां मांग रहा है, बजट मांग रहा है Campaign लेवल पे, मांग रहा है डेली बजट। अब मैं यहां पे कर देता हूं बजट सेट, बजट सेट हो गया, राइट। तो पहले हम कहां करते थे, पहले करते थे Ad set लेवल पे, अब हम करते हैं Campaign लेवल पे। अभी भी फेसबुक ने आपको एक ऑप्शन दे रखा है, वो ऑप्शन क्या है कि आप चाहो तो Ad set लेवल पे भी अपने बजट को क्या कर सकते हो, लिमिट कर सकते हो। लिख रहा है Ad spend limit. आप चाहो तो ये कह सकते हो फेसबुक को कि भैया फेसबुक मैं सीबीओ यूज तो कर रहा हूं, बट फिर भी मैं चाहता हूं कि मेरे हर Ad set में मैक्सिमम तीन हजार ही डेली के खर्च हो या दो हजार ही डेली के खर्च हो, ठीक है। बट अगर आप ऐसा कर दोगे तो बेसिकली आपका Campaign बन क्या गया, ये बेसिकली बन गया विदाउट सीबीओ, मतलब पहले वाला बन गया, ठीक है। तो अभी हमने पढ़ा कि Campaign Structure क्या होता है फेसबुक में। तो अभी आप इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो, एक विदाउट सीबीओ, एक कर सकते हो विद सीबीओ। विदाउट सीबीओ में अगेन थ्री पार्ट्स होते हैं, Campaign, Ad set, Ad, और Campaign लेवल पे आप डिसाइड करते हो ऑब्जेक्टिव, Ad set लेवल पे डिसाइड करते हो आप बजट, ऑप्टिमाइजेशन, Ad लेवल पे इमेज क्रिएटिव। सेम होता है दूसरा option with campaign optimization. With campaign optimization में क्या होता है, बजट डिसाइड करते हो Campaign लेवल पे और फेसबुक उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है Ad set लेवल पे, और आपके पास एक ऑप्शन होता है कि आप Ad set लेवल पे भी अपने बजट को क्या कर सको, लिमिट। लेकिन अब अगर आप ऐसा करोगे तो आपका बेसिकली पूरा ही क्या बन गया, विदाउट सीबीओ, ठीक है जी। बहुत ही सिंपल है। और जैसे मैंने बताया एक Campaign के अंदर मल्टीपल Ad set बना सकते हो और हर Ad set के अंदर मल्टीपल Ad बना सकते हो, ठीक है। तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है फेसबुक का Campaign Structure. अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, which is Facebook ads lingo. अब देखो जब आप Facebook ads रन करोगे तो बहुत सारी आपको टर्म्स सुनाई देंगी, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। अब ये कुछ टर्म्स हैं जो आप बहुत सुनोगे तो मैं उसकी यहाँ पे बात कर रहा हूं। पहली टर्म CPM. CPM क्या होता है? Cost Per Miles, या आप इसको कह सकते हो कॉस्ट पर थाउजेंड इंप्रेशन। इसका सिंपल मतलब है कि हजार बार आपकी Ad दिखाने का खर्चा कितना है। अगर आपका CPM है दस रुपए, इसका मतलब है अगर आपकी Ad हजार बार दिख रही है, जिसको कि हम कहते हैं इंप्रेशन, अगर आपकी Ad हजार बार दिख रही है तो उसका खर्चा कितना है, दस रुपए। इसको हम कहते हैं CPM, ठीक है। Reach का मतलब है आपकी Ad कितने लोगों तक पहुंची, ठीक है जी। Reach का क्या मतलब है कि आपकी Ad कितने लोगों तक पहुंची, उसको हम कहते हैं Reach. अब एक चीज देखो, Reach और इंप्रेशन में डिफरेंस होता है। सपोज करो आपकी Ad पहुंची पांच लोगों तक, पांच लोगों तक आपकी Ad पहुंची, तो आपकी Reach क्या है, पांच। बट सपोज करो हर बंदे को आपकी Ad दो दो बार दिखी, तो टोटल आपकी Ad कितनी बार दिखी, दस। तो Reach हो गई पांच और इंप्रेशन हो गए दस, ठीक है। अगला है CTR. CTR का मतलब है Click Through Rate. इसका मतलब है कितने लोग आपकी Ad देख रहे हैं और उसमें से कितने क्लिक कर रहे हैं। सपोज करो सौ लोगों ने आपकी Ad देखी और तीन लोगों ने आपकी Ad पे क्लिक किया, तो आपका CTR क्या हुआ, थ्री परसेंट, ठीक है। आपका CTR क्या हुआ, थ्री परसेंट।
अगला क्या है, CPC. CPC का मतलब है Cost Per Click, कि एक क्लिक का आपको कितना पैसा देना पड़ता है, उसको हम कहते हैं CPC, ठीक है। अगला क्या है, Conversion. Conversion का मतलब क्या होता है, कोई भी एक इंपॉर्टेंट इवेंट जो भी आपके लिए मैटर करता हो। फॉर एग्जाम्पल आपकी वेबसाइट पे आया और किसी ने आपका फॉर्म भरा, मतलब वो क्या बना आपका लीड, तो ये इवेंट आपके लिए मैटर करता है, तो इसको हम कहते हैं Conversion. कोई आया आपके वेबसाइट पे और आपका प्रोडक्ट खरीदा, तो ये इवेंट आपके लिए बहुत मैटर करता है, तो इसको भी हम कहेंगे Conversion. फॉर एग्जाम्पल सपोज करो कोई आपके पास आया और आपकी वेबसाइट का एक बहुत ही जरूरी पेज था, उसने उसको देखा, तो आप भी इसे क्या कह सकते हो, Conversion. आप इसे भी Conversion कह सकते हो, ठीक है। तो कोई भी एक इंपॉर्टेंट इवेंट का होना क्या होता है, Conversion, जैसे कि लीड, जैसे कि सेल, ठीक है। अगली चीज है Pixel. Pixel क्या होता है, तो फेसबुक एक कोड देता है, Tracking कोड देता है, जो आपको वेबसाइट पे लगाना होता है, और इस Tracking कोड की हेल्प से आप ये ट्रैक कर सकते हो कि कितने लोग आपकी वेबसाइट पे आ रहे हैं, कौन सी एड से आ रहे हैं, किन किन पेजेस पे जा रहे हैं, ठीक है। तो इस Tracking कोड को फेसबुक कहता है Pixel. अगली चीज क्या होती है, Campaign. आपने अभी समझा Campaign क्या होता है। Ad set आपने अभी समझा था थोड़ी देर पहले, Ad set क्या होता है। एड्स हमने अभी समझा था। प्लेसमेंट का मतलब होता है कि कहां कहां आप अपनी फेसबुक एड दिखा सकते हो, उसको हम कहते हैं प्लेसमेंट। अभी समझोगे डिटेल में प्लेसमेंट। Retargeting क्या होता है कि जैसे कोई आपके वेबसाइट पे आया और आप उसे दोबारा एड दिखा रहे हो, तो उसको हम कहते हैं Retargeting, ठीक है। अगला ऑप्शन क्या है, lookalike audiences. Lookalike audiences क्या होता है, फेसबुक एक आपको ऑप्शन देता है। इस ऑप्शन में क्या होता है कि अगर आप फेसबुक को 100 लोगों की ऑडियंस दो या 1000 लोगों की ऑडियंस दो, तो फेसबुक आपको ऐसी ही मिलियन, मिलियंस ऑफ लोग आपको ऐसे बना के दे देगा, और इसे फेसबुक कहता है लुक अलाइक ऑडियंस। अगली चीज क्या है, unique outbound click. Unique outbound click का मतलब होता है किसी ने आपके लिंक पे क्लिक किया और फेसबुक से बाहर गया, ठीक है, लिंक पे क्लिक करके फेसबुक से बाहर गया, तो उसे हम कहते हैं आउटबाउंड क्लिक, ठीक है। अब हम देखते हैं क्या होता है Facebook Ad Placement डिटेल में। देखो Facebook Ad Placement का मतलब होता है आप अपनी एड कहां कहां दिखा सकते हो। अब जैसे आपको ये पता ही होगा कि फेसबुक ही ओन करता है इंस्टाग्राम और फेसबुक ही ओन करता है मैसेंजर, है ना। तो अगर आपको फेसबुक से एड बनानी है तो आप फेसबुक पे भी दिखा सकते हो, मैसेंजर पे भी दिखा सकते हो और इंस्टाग्राम पे भी दिखा सकते हो। इसके अलावा बहुत सारे ऐप्स हैं, वेबसाइट्स हैं जिन्होंने फेसबुक के साथ टाई अप किया हुआ है Facebook ads दिखाने के लिए अपनी वेबसाइट पे, जिसे कि फेसबुक कहता है ऑडियंस नेटवर्क।
राइट। तो आप चाहो तो वहां भी ऐड दिखा सकते हो। एक बार काम करते हैं, आप ये एडिट प्लेसमेंट क्लिक करोगे तो आपको फेसबुक देखो चार ऑप्शन है फेसबुक के पास, एक है फेसबुक इटसेल्फ, एक है इंस्टाग्राम, एक है ऑडियंस नेटवर्क, एक है मैसेंजर, है ना। अब जब आप फेसबुक में ऐड दिखाओगे तो आप कहां कहां ऐड दिखा सकते हो, तो आप ऐड दिखा सकते हो फेसबुक न्यूज फीड। मतलब अगर आप फेसबुक चला रहे हो और बीच में एकाएक ऐड आ जाए, जैसे स्क्रॉल करते हो ना फेसबुक और बीच में ऐड आती है, उसको हम कहते हैं Facebook news feed. Same goes for Instagram feed, आप इंस्टाग्राम चला रहे हो और बीच में ऐड आ गई, ठीक है। अगली है फेसबुक मार्केट प्लेस। फेसबुक का मार्केट प्लेस है जहां लोग परचेज सेल करते हैं। फेसबुक अगर उस मार्केट प्लेस में ऐड दिखाता है फेसबुक तो उसे कहते हैं Facebook market place. Facebook video feed, एक फेसबुक की वीडियो फीड है ना, अगर आपको उस वीडियो फीड में ऐड दिख रही है तो फेसबुक उसे क्या कहता है, फेसबुक वीडियो फीड। आपने बहुत बार देखा होगा, आप वीडियो देख रहे हो, सजेस्टेड वीडियो में आपको कोई वीडियो दिख जाती है, ठीक है, उसे फेसबुक कहता है फेसबुक वीडियो फीड। अगला है फेसबुक राइट कॉलम। आपने बहुत बार देखा होगा, आप डेस्कटॉप पे फेसबुक चला रहे हो और आपको साइड में राइट साइड में एक छोटी सी ऐड दिखती है, उसको कहते हैं हम फेसबुक राइट कॉलम। और इंस्टाग्राम एक्सप्लोर, आप इंस्टाग्राम पे ऐड चला रहे हो, इंस्टाग्राम पे हो, वहां पे एक्सप्लोर का ऑप्शन है, वहां पे जो ऐड दिख रही है उसे कहते हैं इंस्टाग्राम एक्सप्लोर। मैसेंजर इनबॉक्स, आपको मैसेंजर में जो ऐड दिख रही है उसे कहते हैं Messenger inbox. Same goes for stories, अगर आपको स्टोरीज में ऐड दिख रही है, चाहे फेसबुक की स्टोरी हो, इंस्टाग्राम की स्टोरी हो, मैसेंजर की स्टोरी हो, तो वो सारी होती हैं स्टोरीज, ठीक है। अगली चीज है इन स्ट्रीम, कि आप कोई वीडियो देख रहे हो उसके बीच में ऐड आ जाए तो उसे हम कहते हैं इन स्ट्रीम। अगला है मैसेजेस, जहां आप लोगों को मैसेज भेज सकते हो। इन आर्टिकल, आपने बहुत बार फेसबुक पे देखा होगा, आप स्क्रॉल कर रहे हो, आप कोई न्यूज पे क्लिक करते हो और एक फीड सी खुल जाती है जहां पे वो न्यूज लिखी होती है, और जब आप नीचे आते हो तो आपको कुछ ऐड दिखती है, है ना, उसको कहते हैं इन आर्टिकल। आप ध्यान से देखो यहाँ पे जो फेसबुक आपको बताने की कोशिश कर रहा है, आप फीड पे हो, आपने कुछ क्लिक किया और आपको वो दिखा और नीचे बीच में ऐड दिखता है, उसको कहते हैं इन आर्टिकल, ठीक है। सेम देखो एप्स एंड साइट्स में, जैसे मैंने आपको बताया था, अगर आप ऑडियंस नेटवर्क का पार्ट बन के ऐड दिखाना चाहते हो तो वो वो होता है ऑडियंस नेटवर्क। बड़े सारी वेबसाइट्स हैं, एप्स हैं जो कि फेसबुक का उन्होंने वो किया हुआ है, फेसबुक के साथ टाई अप किया हुआ है एड्स दिखाने के लिए। अगर वहां पे आपको अपनी ऐड दिखानी है तो उसे फेसबुक कहता है ऑडियंस नेटवर्क, ठीक है जी। अब अगली चीज जो हम बात करते हैं anatomy of a Facebook ad, कि फेसबुक एड में होता क्या क्या है, असली में जो आपको फेसबुक एड दिखती है वो कैसे दिखती है, ठीक है। तो देखो जैसे ही आपको फेसबुक एड दिखेगी तो सपोज करो मैं यहाँ पे एक डमी टेक्स्ट लिखता हूं और हेडलाइन और डिस्क्रिप्शन, और एक काम करते हैं और ऐड मीडिया कर लेते हैं, और yes add media, add image और स्टॉक ले लेते हैं और डिजिटल मार्केटिंग, और फॉर एग्जाम्पल ये ले लेते हैं, चलो ठीक है। अब देखो ये रही फेसबुक एड, इसको यहाँ से वो कर दो, क्रॉप हटा देते हैं। अब देखो आपको यहाँ पे एड दिखेगी। ओके, यहाँ पे मैंने फेसबुक पेज सेलेक्ट नहीं किया हुआ इसलिए प्रॉब्लम हो रही है, है ना। तो यहाँ पे मैं पेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, पेज क्रिएट करने के लिए कह रहा है, तो वो एक काम करते हैं, एक नया पेज क्रिएट कर लेते हैं। आप पेज नेम और रख देते हैं डमी पेज, कैटेगरी एडवर्टाइजिंग, और इसे कर देते हैं create page. Please enter a city, तो यहाँ लिख देते हैं दिल्ली इंडिया और कर देते हैं क्रिएट पेज। प्रोफाइल पिक्चर मांग रहा है, ओके तो एक फोटो लगा देते हैं। डेस्कटॉप कहाँ से लगाएं फोटो, एक काम करते हैं इधर जाके सर्च मारते हैं डिजिटल मार्केटिंग और इमेजेस, और इस इमेज को बना लेते हैं, ठीक है जी। और यहाँ पे इमेज ले लेते हैं और अपलोड इमेज और डेस्कटॉप, और ये ले लेते हैं और ये इमेज ले लेते हैं, दोबारा से ले लेते हैं और यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। इमेज के साइज की प्रॉब्लम है इसलिए दिक्कत हो रही है, तो इसको करते हैं काम, इसको चेंज करते हैं और ओके प्रॉब्लम हो रही है तो एक काम करते हैं, हम जाते हैं कैनवा और कैनवा में जाके एक प्रोफाइल फोटो बना लेते हैं, ठीक है। One eighty into one eighty, create a design, custom design one eighty into one eighty और क्रिएट अ डिजाइन, और यही ले लेता हूँ जो भी है, और इसको कर देते हैं डाउनलोड और इसको ले लेते हैं। ओके, अब, अब कर लेते हैं इमेज, तो अपलोड इमेज, डाउनलोड्स और ये ले लेते हैं और इसे कर देते हैं कंटिन्यू और ये कर देते हैं क्रिएट पेज। ओके, सो अब देखोगे आप कि आपका फेसबुक एड दिखेगा कैसे, आपको जो फीड में एड दिखता है वो कैसे दिखता है, क्या क्या कंपोनेंट होते हैं एड के और क्या क्या चीजें आप एड में टेस्ट कर सकते हो, ठीक है। देखो अब यहाँ पे पेज आ गया और यहाँ पे आपको एड दिखेगी, ठीक है।
अब देखो एड दिख रही है, तो सपोज uh, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वांट टू लर्न डिजिटल, ये अगेन कॉपी अच्छी नहीं है, जस्ट मैं ऐसे लिख रहा हूँ want to learn digital marketing और क्लिक हियर, ठीक है। तो ये जो आपको दिखता है इसे फेसबुक कहता है प्राइमरी टेक्स्ट, या आप इसको नॉर्मल टर्म्स में मेन कॉपी कह सकते हो, प्राइमरी टेक्स्ट या मेन कॉपी, ठीक है। और ये जो आपको दिख रहा है click here to enrol now, ठीक है, ये जो दिख रहा है click here to enrol now, इसको फेसबुक कहता है हेडलाइन, ठीक है। और हेडलाइन के नीचे जो चीज दिखती है उसे फेसबुक कहता है डिस्क्रिप्शन। जैसे कि मैं लिखता हूं यहां पे click here and click here to grab this course at 499 only, ठीक है जी। तो ये हमारा हो गया डिस्क्रिप्शन, ठीक है। देन हमारा यहां पे होता है आपका वेबसाइट, ठीक है। देन हमारा होता है वेबसाइट, ठीक है। अब आपने देख लिया फेसबुक एड में क्या क्या चीजें होती हैं। तो ये होता है आपका प्राइमरी टेक्स्ट, जिसे कि हम कहते हैं कॉपी नॉर्मल टर्म्स में। आपका इमेज, यहाँ पे वीडियो वगैरह कुछ भी लगा सकते हो। देन होता है क्लिक here to enrol ना, जो मैंने कहा इसे हम कहते हैं हेडलाइन। देन हेडलाइन का डिस्क्रिप्शन, देन यहाँ पे कॉल टू एक्शन का बटन, ये लर्न मोर जो है ना इसे हम कहते हैं कॉल टू एक्शन। तो लर्न मोर में आपके पास और बड़े सारे ऑप्शन हैं जिसे आप सेलेक्ट कर सकते हो। नो बटन है या आप कोई बटन नहीं रखना चाहते तो नो बटन कर सकते हो। Listen now, book now, sign up, ये बड़े सारे ऑप्शन हैं जो कि आप क्या कर सकते हो, सेलेक्ट। अब देखो आपको काम क्या करना है, जब भी आप एड बनाओ तो आप स्टार्टिंग में मल्टीपल कॉपीज टेस्ट करो। जैसे मैंने यहाँ पे एक लिखा है ना, want to learn digital marketing, तो इनिशियली आप 3 से 4 टेस्ट करो, फिर आप उसमें से जो सबसे विनिंग हो उसको यूज करो। सेम काम करो आप क्रिएटिव के लिए, आप एक इमेज है आप मल्टीपल इमेजेस टेस्ट करो, देन उसमें से एक चूज करो। सेम काम करो आप हेडलाइन के लिए, डिस्क्रिप्शन के लिए, ठीक है। तो आपको ये सारी चीजें क्या करनी है, टेस्ट, ठीक है। तो आपने ये देखा कि एड दिखती कैसे है, और भी अगर आप अलग-अलग टाइप की एड्स होती हैं फेसबुक में जो कि आप आगे देखोगे, उसमें भी कंपोनेंट ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं, सारी सेम ही चीजें होती हैं, ठीक है जी। तो चीजें अलग-अलग नहीं होती। तो आज आप थोड़ा सा एक्सप्लोर करो और कॉपी लिखो और क्रिएटिव देखो कि लोग कैसा यूज कर रहे हैं, आप कैसे उसे बेटर कर सकते हो, ठीक है। तो ये था क्लास नंबर 12 जिसमें आपने सीखा कि फेसबुक का एड स्ट्रक्चर कैसा होता है। दो टाइप में हमने बात की, एक तो नॉर्मल विदाउट सीबीओ, एक होता है विद सीबीओ। देन हमने कुछ टर्म्स की बात की जो कि फेसबुक की एड्स में यूज होती हैं। देन हमने देखी facebook ads की अलग-अलग टाइप की जो प्लेसमेंट्स होती हैं। देन हमने देखी कि facebook ads एक्चुअली में दिखती कैसे है, facebook ads में क्या-क्या चीजें होती हैं, ठीक है जी। सो दैट्स इट, और uh, मिलेंगे कल अगली वीडियो में। Thank you so much.